दोस्तों, आज का ये वीडियो जो है बेहद ही खास है और शक्तिशाली है, क्योंकि दोस्तों आपके जीवन में जितनी भी समस्याएं आ रही हैं वह भगवान शिव शंकर के कृपा मात्र से ही दूर हो जाएंगी। दोस्तों, mahashivratri का पावन अवसर, इसको आपको बिल्कुल भी नहीं गंवाना चाहिए, क्योंकि भगवान शिव शंकर छोटी सी पूजा मात्र से ही प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, भगवान शिव शंकर की कृपा प्राप्त करने का सुनहरा मौका mahashivratri, जो कोई भी इस दिन कुछ खास उपाय कर लेता है उसके जीवन की सभी समस्याएं अपने आप ही दूर हो जाती हैं और मनोवांछित फल प्राप्त होते हैं, हर प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। दोस्तों, mahashivratri के दिन भगवान शिव शंकर के सभी देवालयों में आप देखेंगे बेहद भीड़ होती है, क्योंकि दोस्तों हर किसी को पता है भगवान शिव शंकर को केवल जल भी अगर आपने सच्चे हृदय से चढ़ा दिया तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। वैसे में अगर आप कुछ खास उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन की हर प्रकार के दुखों और संकटों का नाश हो जाता है और साथ ही हर प्रकार की मनोकामनाएं, मनोवांछित इच्छाएं आप शीघ्र पूर्ण कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हमने आपको यही बताया है कि किस प्रकार से आप अपनी इच्छाएं और मनोकामनाएं पूर्ण कर सकते हैं, छोटे से उपाय मात्र से कर सकते हैं, क्योंकि भोलेनाथ तो हैं ही भोले, जो कि थोड़ी सी पूजा मात्र से प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, शिव और शक्ति के मिलन का महापर्व है mahashivratri, जो कि फागुन मास के चतुर्दशी के दिन आता है। तो इस दिन आप हमारे द्वारा बताए गए इस उपाय को अवश्य कीजिए और अपनी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कीजिए। आइए जानते हैं कौन से हैं वे उपाय। दोस्तों, अक्सर लोगों की शिकायत रहती है कि वे अपनी जिंदगी में जो वे चाहते थे नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं, जो भी वे काम चाहते थे बनते बनते बिगड़ जाता है। जिंदगी में जो भी मुकाम वो प्राप्त करना चाहते थे उस मुकाम को वे प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। अपने ही घर में यहाँ तक कि वे घुटन तक महसूस करने लगे हैं और अब वे लोग चाहते हैं कि उन्हें इन सब चीजों से मुक्ति मिल जाए। उन्हें बुरे बुरे ख्याल आते हैं, किसी भी काम में मन नहीं लगता है और दिमाग में हमेशा ही एक अजीब सी टेंशन रहती है, चाहे वे अपने परिवार को लेकर हो, धन संबंधित हो या अपने कामकाज को लेकर हो। तो अब वे व्यक्ति चाहते हैं कि उन्हें इस प्रकार की जिंदगी से मुक्ति मिले, उनका जीवन भी खुशहाल हो, वे बहुत ही अच्छी जिंदगी बिताएं। चिंता ना करें दोस्तों, बस आपको जरूरत है सुबह के समय यह कुछ खास दिव्य मंत्र बोलने की। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे छोटे से शब्दों के बारे में, मंत्र के बारे में बताएंगे जिसे आपको सुबह के समय बोलना है और जो भी आपकी जिंदगी में समस्याएं चल रही थी वह तो दूर हो ही जाएंगी, साथ ही आपकी हर मनोकामना आपकी चुटकी बजाते ही पूरी होगी। दोस्तों, बस आपको करना यह है कि आपको इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना है ताकि आपको पूरी वीडियो की सही प्रकार से विधि की जानकारी हो और आप कहीं भी कोई गलती ना करें। और साथ ही आप कमेंट बॉक्स में भगवान का नाम अवश्य लिखें, एक बार कमेंट अवश्य करें और वीडियो को शेयर करें ताकि आपके साथ-साथ आपके किसी भी जरूरतमंद की भी जरूरत पूरी हो सके और हर कोई व्यक्ति लाभ उठा सके। दोस्तों, जरूरतमंद की जरूरतें पूरी करना यह भी एक पुण्य कर्म का ही काम है। हर व्यक्ति जो भी इस वीडियो से लाभ उठाएगा आपके द्वारा शेयर किए जाने वाली जानकारी के द्वारा जो लाभ उठाएगा, उसका पुण्य फल भी आपके ही खाते में होगा। और जितने ज़्यादा पुण्य कर्म, उतने ही ज़्यादा आपको लाभ प्राप्त होंगे। दोस्तों, ऐसा कौन है जो भगवान भोलेनाथ और माँ गौरी की कृपा प्राप्त करना ना चाहता हो? हर कोई व्यक्ति भगवान भोलेनाथ और माता गौरी की कृपा प्राप्त करना चाहता है, क्योंकि हर प्रकार के कष्टों और दुखों से मुक्ति दिलाने वाले भोलेनाथ भगवान है, क्योंकि वे स्वभाव से इतने भोले हैं कि भक्तों के छोटे से कार्य मात्र करने से ही वे प्रसन्न हो जाते हैं। वहीं आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे छोटे से चार मंत्र बताने वाले हैं, चार शब्द बताने वाले हैं, जिन्हें आप किसी भी अवस्था में जप कर सकते हैं। और तो और इसके लिए आपको सुबह उठ करके स्नान करने तक की भी आवश्यकता नहीं है। वहीं जहाँ आपको हर एक उपाय, हर एक कार्य के लिए, हर पूजा पाठ के लिए स्वच्छता का ध्यान रखने के लिए बोला जाता है। सुबह उठकर नियमित रूप से स्नान आदि करें, उसके बाद ही आप कोई उपाय कर सकते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में जो हम आपको बताने वाले हैं, उसके लिए आपको स्नान आदि तक करने की भी आवश्यकता नहीं है। इस उपाय को दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि बड़े व्यक्ति ही कर पाए, घर की स्त्रियाँ हो, बुज़ुर्ग हो, बच्चे हो, विद्यार्थी हो, जिनका विवाह नहीं हो पा रहा है वे हो, या फिर नई नवेली दुल्हन हो, वे भी इसका उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को करने से जहाँ व्यक्ति को धन की ज़रूरत है वह धन प्राप्त होता है, दाम्पत्य जीवन में सुधार होता है, नई नवेली दुल्हन को बहुत ही गुणवान संतान का प्राप्ति होती है और हर प्रकार के हर्ष उल्लास के साथ साथ जीवन में सुख शांति और दाम्पत्य जीवन में खुशहाली प्राप्त होती है। इतना चमत्कारी है ये मंत्र। ये चार शब्द केवल आपको सुबह उठ करके बोलने हैं। व्यापारी वर्ग को जहाँ धन का लाभ चाहिए, वहीं विद्यार्थियों को अगर ये उपाय को करते हैं तो उन्हें परीक्षा में बहुत ही उत्तीर्ण परिणाम देखने को मिलते हैं। और जो व्यक्ति धन लाभ की इच्छा से उपाय को करते हैं, वह दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते हैं। महिलाएँ माता गौरी के लिए और पुरुष महादेव के महादेव को याद करते हुए इस उपाय को कर सकते हैं। यदि स्त्रियाँ भी इस उपाय को करती हैं तो वह अपने साथ साथ अपने पति की तरक्की के लिए योगदान देती हैं। इस उपाय को करने से घर में हमेशा ही बरकत बनी रहती है। दोस्तों, इस उपाय के लिए आपको करना क्या है, जब भी आपकी नींद खुले तो आप अपने बिस्तर पर ही बैठ जाएँ और दोनों हाथों को जोड़कर सबसे पहले जिस किसी भगवान को आप मानते हैं, इष्ट देवी देवता है या फिर आपके कोई कुल देवी या कुल देवता है, उनको आप एक बार अवश्य याद करें। अगर आपने किसी को अपना गुरु बनाया है तो एक बार आप उसे अवश्य याद करें। उसके बाद अपने हाथों को जोड़ करके आपको बोलना है, ओम श्री जू सह। दोस्तों, यह केवल चार छोटे छोटे शब्द हैं। इन शब्दों को एक बार आपको अवश्य बोलना है। दोस्तों, जहां इसमें ओम महादेव के लिए है, वहीं श्री श्री हरि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के लिए है। और जू है, इससे मिलकर मिलने बनने वाला ये चार शब्दों का एक मंत्र लघु महामृत्युंजय मंत्र है, जो हर प्रकार की बीमारी, कष्ट, मानसिक रूप से आने वाली परेशानियों को आपसे दूर रखता है और हर प्रकार के सौभाग्य की प्राप्ति आपको आपके जीवन में होती है। गुणवान संतान हो, परीक्षा में उत्तीर्ण होना हो या फिर मनचाहा फल प्राप्त को करना हो, मनोकामना पूरी करनी हो या फिर धन धनवान बनने की इच्छा हो, हर प्रकार के मनोरथ आपके पूर्ण हो जाते हैं। इस मंत्र के जप से आपकी कुंडली में भी यदि कोई दोष है तो वह भी दूर हो जाता है। अगर आप कर सकते हैं तो आपको अपने दोनों हाथों को जोड़ करके सुबह सुबह इस मंत्र का जाप भी करना चाहिए। बहुत से लोग बताते हैं कि आपको अपने दोनों हथेलियों को जोड़ करके उसे देखते हुए बोलना चाहिए। आपका जो मन करे आप कर सकते हैं। हाथ जोड़ करके भगवान का ध्यान करते हुए इस मंत्र का जाप कर सकते हैं या फिर दोनों हथेलियों को जोड़ करके देख, हथेलियों को देखते हुए भी आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। मंत्र कुछ इस प्रकार है। कराग्रे कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंदा, प्रभाते कर दर्शनम। इन दोनों उपायों में से जो भी आपको आसान लगे आप उसे कर सकते हैं या फिर आप दोनों ही उपाय कर सकते हैं। इस मंत्र का अर्थ है हाथ के अग्रभाग में मां लक्ष्मी, हाथ के मध्य भाग में सरस्वती व हाथ के निचले भाग में श्री हरि भगवान विष्णु यानी कि गोविंद का वास होता है। और दोस्तों, इतिहास गवाह है कि जीवन के हर काम को बनाने के लिए माता लक्ष्मी, माता सरस्वती और भगवान विष्णु के मिले जुले स्वरूप और उनके आशीर्वाद से ही आप हर प्रकार की मनोकामनाओं को पूरा कर पाते हैं। हर कोई कार्य इन तीनों के बिना पूर्ण नहीं हो सकता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको बताया कि किस प्रकार से आप केवल चार शब्दों के मंत्र और एक विशेष प्रकार के मंत्र का जाप करने मात्र से आप अपने जीवन की हर समस्या को दूर कर सकते हैं और मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए देव में ज्यादा धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी।